नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है और आज हम आपको कराने वाले हैं Venn diagram. तो दोस्तों ये बहुत ही आसान चैप्टर होता है, परंतु कई बार हम इसमें दिमाग ज़्यादा ही लगा देते हैं और टाइम खराब ही कर देते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही आसान चैप्टर है, आप इसको आसानी से कीजिए, हम आपको समझाते हैं किस प्रकार से ये करना होता है। तो दोस्तों इसमें जैसे दिया गया है, जैसे बच्चे, लड़का और लड़की। तो दोस्तों जैसे ये बच्चे हो गए, बच्चों में लड़का भी हो सकता है और लड़की भी हो सकती है, लड़का भी हो सकता है और लड़की भी हो सकती है। ठीक है दोस्तों, तो हमारा आंसर एक हो जाएगा। ठीक है, तो अगला आता है हमारा जैसे कागज़, किताब और स्टेशनरी। दोस्तों इसमें क्या किया गया है, जो किताब होती है उसमें कागज़ होते हैं, किताब में क्या होते हैं, कागज़, स्टेशनरी अलग होती हैं, जहाँ पर किताबें मिलती हैं दोस्तों। ठीक है, स्टेशनरी पर किताबें भी मिलती हैं, पेन भी मिलती हैं, पेंसिल भी मिलती है, सब कुछ मिलता है दोस्तों वहाँ पर, ओनली किताबें नहीं मिलती। तो इसलिए क्या किया जाएगा, किताबों में क्या होते हैं, कागज़ और स्टेशनरी अलग होता है। ठीक है दोस्तों, स्टेशनरी में कुछ भी हो सकता। तो इसका आंसर हमारा ये आ जाएगा दोस्तों। फिर आता है जैसे हमारा सेब, फल और सब्जी। दोस्तों इसमें आंसर हमारा क्या होगा, जैसे फलों में, जैसे ये फल है, फलों में क्या हो जाएगा, सेब और दोस्तों सब्जी हमारी अलग होती है, जैसे आलू, प्याज, ये सब हमारी सब्जी होती है। सब्जी अलग होती है फलों से, पता है आपको भी। तो फलों में क्या आ गया, सेब आ गया और सब्जी अलग हो गई, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा जैसे गेहूं, दाल और अनाज। इसमें क्या हो जाएगा दोस्तों, अनाज, ये हमारा अनाज होगा। अनाज में क्या, गेहूं भी हो सकता है और दाल भी हो सकती है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन में क्या होता है, जैसे सूर्य, मंगल और ग्रह। दोस्तों ये बहुत ही समझने लायक है, आप इसको अच्छी तरह समझें। दोस्तों ग्रह क्या होता है, ग्रह, ग्रह जैसे हमारा मंगल, बुध, शुक्र, ये सब हमारे ग्रह हैं दोस्तों। तो ग्रह में क्या आ गया, ग्रह में ये मंगल आ गया, क्योंकि मंगल एक ग्रह है। तो ये सूर्य को अलग से लिख दिया, क्योंकि सूर्य कोई ग्रह नहीं है दोस्तों, सूर्य एक तारा है। ठीक है, आप इसको याद रख सकते हैं, सूर्य एक तारा है, ये ग्रह नहीं है। तो इसका आंसर हमारा एक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जैसे हाथी, भेड़िया। दोस्तों जानवर तो जानवर ही होते हैं, जिसमें हाथी और भेड़िया दोनों जानवर हैं, तो इसमें हमारा आंसर ये हो जाएगा। दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इसमें क्या कहा जाता है दोस्तों, जैसे यहाँ पर एक, नौ और पच्चीस दिया, ये किस प्रकार से आप दोस्तों, एक का स्क्वायर कितना होता है एक, और तीन का स्क्वायर कितना होता है नौ, यहाँ पर पाँच का स्क्वायर कितना लिख दिया पच्चीस। ये किस प्रकार से लिखा, एक का स्क्वायर एक, दो को छोड़ दिया है, ठीक है, फिर तीन का स्क्वायर नौ, फिर यहाँ पर चार को छोड़ दिया है, फिर पाँच का स्क्वायर पच्चीस। इसी प्रकार से नेक्स्ट में दिया गया है, दो का स्क्वायर यहाँ पर चार लिख दिया गया है, तीन छोड़ दिया है, फिर फिर चार का स्क्वायर यहाँ पर सोलह लिख दिया गया है, ठीक है दोस्तों, फिर पाँच को छोड़ दिया है, फिर छः का स्क्वायर लिख दिया छत्तीस। ठीक है, इसी प्रकार से यहाँ पर दे दिया गया है, तीन का स्क्वायर यहाँ पर नौ लिख दिया गया है, चार को छोड़ दिया गया है, पाँच का स्क्वायर पच्चीस लिख दिया, फिर छः को छोड़ दिया है, फिर सात का स्क्वायर उनचास लिख दिया है। फिर इसी प्रकार से आता है यहाँ पर चार का स्क्वायर यहाँ पर लिख दिया गया है, पाँच को छोड़ दिया गया है, छः का स्क्वायर यहाँ पर लिख दिया है, सात को छोड़ दिया है, तो हमारा क्या आ जाएगा, आठ का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर कितना होता है चौंसठ, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, चौंसठ हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अब करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें दिया गया है पाँच तीन चार और दो, ये बारह किस प्रकार से आया। दोस्तों जब हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे पाँच मल्टीप्लाई तीन मल्टीप्लाई चार मल्टीप्लाई दो, तो हमारा कितना आ जाएगा एक सौ बीस। जब एक सौ बीस को हम दस से डिवाइड करेंगे तो हमें बारह प्राप्त होगा। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से इसमें होता है, जैसे दस पाँच पचास, पचास दूनी सौ और सौ छिका जब छः सौ हो जाएगा तो हम इसे दस से डिवाइड कर देंगे तो हमें कितना प्राप्त होगा, साठ प्राप्त होगा, तो हमारा साठ आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी प्रकार से होगा दोस्तों। किस प्रकार से, जैसे हम पंद्रह मल्टीप्लाई छः मल्टीप्लाई चार करते हैं तो हमें कितना प्राप्त होता है, तीन सौ साठ प्राप्त होता है। जब हम इसको दस से डिवाइड कर देंगे तो हमें छत्तीस प्राप्त होगा। इसी प्रकार से इसमें आता है दोस्तों पाँच छिका तीस और तीस सत्ते कितना होता है दोस्तों, दो सौ दस हो जाएगा। दो सौ दस को जब हम दस से डिवाइड करेंगे तो हमें इक्कीस प्राप्त होगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी प्रकार से आता है, पचास की और दस की मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच सौ हो जाएगा, पाँच सौ की दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच हज़ार हो जाएगा। जब हमको इसको दस से डिवाइड करेंगे तो हमें कितना प्राप्त होगा, यहाँ पर हमारा पाँच सौ आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों इसमें पाँच सौ हमारा आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, तो इसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन में किया गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन किस प्रकार से किया गया दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए पंद्रह चौका साठ होता है दोस्तों, यहाँ पर इसकी मल्टीप्लाई कर दी गई है, पंद्रह मल्टीप्लाई चार, पंद्रह चौका साठ और पंद्रह जमा का चार उन्नीस होता है, उन्नीस यहाँ पर लिख दिया। इसी प्रकार से दोस्तों इसमें आता है आठ मल्टीप्लाई तीन, आठ या चौबीस होता है और आठ प्लस का तीन किया जाए तो यहाँ पर ग्यारह होगा। तो दोस्तों इसमें दस प्लस का चार यहाँ पर चौदह होगा और दस मल्टीप्लाई चार करेंगे तो हमें यहाँ पर चालीस प्राप्त होगा। तो इसमें हमारा आंसर चालीस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अब हम आपका करवाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है दोस्तों, यहाँ पर जो संख्याएं दी गई है उसमें किस प्रकार से करना है, उसमें इस प्रकार से करना दोस्तों, जैसे इक्कीस को डिवाइड करेंगे हम सात से तो हमारा कितना आ जाएगा, जब हम इक्कीस को सात से डिवाइड करेंगे तो हमें तीन प्राप्त होता है। ठीक है दोस्तों, जो तीन का स्क्वायर होता है वो नौ, वो बीच में लिख दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तीन का स्क्वायर यहाँ पर नौ लिख दिया गया। फिर छत्तीस को डिवाइड करेंगे हम चार से, जब हम छत्तीस को चार से डिवाइड करते हैं चार निमा छत्तीस प्राप्त होगा। नौ का स्क्वायर कितना होता है इक्यासी, तो इक्यासी यहाँ पर लिख दिया गया दोस्तों। इसी प्रकार से पैंतालीस को डिवाइड करेंगे हम नौ से, जब हम पैंतालीस को नौ से डिवाइड करते हैं नौ पंजे पैंतालीस और पाँच का स्क्वायर कितना हो जाएगा पच्चीस, तो पच्चीस यहाँ पर दिया गया दोस्तों, ये हमारा आंसर हो जाएगा और यहाँ पर पच्चीस लिख दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसी से फिर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। आपने बहुत अच्छी गौर तरीके से सभी इनको कंप्लीट कर लिया है। तो दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना।